हे गाइस, तो मैं कल Vidyut Jamwal की मूवी IB 71 देख कर आया था और सच बताऊँ ये मूवी मुझे ठीक ठाक लगी और, और प्रिसाइजली कहूँ तो ये बिलो एवरेज लगी। मतलब सच बताऊँ ट्रेलर देखने के बाद मुझे लगा था ये मूवी काफ़ी अच्छी बनने वाली है, मतलब थोड़ी एक्साइटमेंट लाने वाली है या फिर कुछ हमें अलग कुछ अलग देखने को मिलने वाला है। बट सच बताऊँ ऐसा कुछ देखने को नहीं मिला। स्पेशली जो इस मूवी का सेकंड हाफ था ना, उसने मुझे काफ़ी ज़्यादा डिसअपॉइंट करा, क्योंकि जिस तरह से वो सेकंड हाफ पूरा लिखा गया है ना, वो राइटिंग बेसिस पर ही काफ़ी ज़्यादा वीक है। मतलब आपको देखकर पता चलेगा कि यार इसका स्क्रीन पे काफ़ी बेटर हो सकता था, इस, इस, इस स्टोरी में उतना जान थी कि इस पर काफ़ी थ्रिलिंग मूवी बनाई जा सके। उसके ऊपर से you know आपके पास Vidyut Jamwal जैसा एक एक्शन हीरो है, आ, आपके पास एक अच्छी स्क्रिप्ट है, आपके पास डायलॉग्स काफ़ी अच्छे, इस पूरी मूवी के डायलॉग्स काफ़ी अच्छे हैं, सिनेमेटोग्राफी काफ़ी अच्छी है। आ, उसके बाद आपका स्क्रीन प्ले जब वीक रह जाए ना तो देयर इज़ समथिंग मिसिंग। तो उसी के कारण ये मूवी उतनी हिट नहीं करती, उतने मज़े नहीं देती या उतनी एक्साइटमेंट जनरेट नहीं करती जितनी करनी चाहिए थी, क्योंकि यही चीज़ें मिसिंग थी इस चीज़, इस मूवी में। अगर आप इस मूवी की स्टोरी की बात करो, स्टोरी काफ़ी अच्छी है। अगर आप पूरी you know पूरी मूवी देखने के बाद आप सोचते हो कि इस मूवी की स्टोरी कैसी थी, तो स्टोरी आपको पसंद आएगी। डायरेक्शन बिलो एवरेज है। डायरेक्शन एक ऐसी चीज़ है जिसको काफ़ी बेहतर होना चाहिए था, क्योंकि इस तरह की मूवीज़ में अगर आप में ऑडियंस के मन में वो एक्साइटमेंट जनरेट नहीं कर पाते हो, वो थ्रिल जनरेट नहीं कर पाते हो, एज ऑडियंस को सीट की एज पे नहीं ला पाते हो, तो आपके डायरेक्शन में प्रॉब्लम है, आप मानने, आपको मानना पड़ेगा। स्क्रीन प्ले वीक है। अ, जैसा मैंने कहा कि डायरेक्शन के साथ साथ ये सारा काम स्क्रीन प्ले राइटर्स का भी रहता है। अ, स्क्रीन प्ले में वो जान नहीं है कि हम पूरी तरह से इस मूवी में इन्वॉल्व रह पाएँ, हम जानना चाहें कि अब आगे क्या होने वाला है, कैसे होने वाला है, वो सारी चीज़ें मिसिंग रहती हैं। डायलॉग्स काफ़ी अच्छे हैं, मुझे पसंद आए हैं डायलॉग्स सच में। अ, फिर से, और काफ़ी punch line, you know punch line वाले डायलॉग्स हैं, काफ़ी ज़्यादा हिट भी हो सकते हैं, तो वो चीज़ें भी मुझे पसंद आई हैं। सिनेमेटोग्राफी अच्छी है, लोकेशंस काफ़ी अच्छे हैं। एक्टर्स की परफॉर्मेंस की बात करूँ, Vidyut Jamwal का काम बिलो एवरेज है, ज़्यादा पसंद मुझे नहीं आया है। अ, उन कश्मीरी लड़के का जिन्होंने रोल प्ले करा है उनका काम काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, और बाकी सभी एक्टर्स का काम भी बस ठीक ठाक सा ही है। अ, किसी का भी काम ऐसा नहीं है जो हमें बहुत ज़्यादा याद रहने वाला है, लेकिन हाँ, जिन्होंने कश्मीरी लड़के का कैरेक्टर प्ले करा है उनका काम मुझे ठीक लगा, मतलब थोड़ा ठीक से बेहतर लगा। अ, बाकी अगर मैं बात करूँ इस मूवी में, तो इस मूवी में ऐसा कुछ है नहीं जिसके बारे में ज़्यादा बात की जाए, क्योंकि इस मूवी के स्क्रीन पे में उतनी जान थी ही नहीं कि हम पूरी तरह से इस मूवी में इन्वेस्ट रहें। बाकी अगर आप लोगों ने ये मूवी देख ली तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना कि आपको ये मूवी कैसी लगी। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।